हम रहें या ना रहें कल, याद आएंगे ये बल केके से जुड़े कुछ ऐसे facts, जिसे सब अंजान है केके को कैसे मिली singing की inspiration सिंगर कृष्ण कुमार कुनत, जो केके के नाम से famous है, अब हमारे बीच नहीं रहे केके ने रईस, जननत, ओम, शान्तियों और काइट्स जैसी कई बॉलिवुड फिल्म्स में अपनी आवाज दी है Recently कॉलकाता में हुए एक concert में आखरी बार उन्होंने परफॉर्म किया जिसके बाद वहीं उन्हें काडिया का रेस्ट आया और उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया लेकिन legendary singer केके को याद करते हुए आज हम उनके बारे में कुछ ऐसे facts बताने जा रहे हैं जिनसे सभी अंजान है legendary singer केके ने कई super hit tracks दिये हैं लेकिन जब 1985 में उन्होंने अपने career की शुरुआत की थी तो उन्होंने जिंगल्स के साथ की और 3000 से भी ज्यादा जिंगल्स गाए popular bollywood singers में से एक केके आज ना जाने कितनों की inspiration है लेकिन खुद केके को singing के inspiration अपनी mom के एक मल्याली song को सुनने से मिली जिसे केके के father ने tape recorder में record किया था अब तक केके singing की तरफ incline तो हो चुके थे लेकिन singing को seriously उन्होंने second grade से लेना शुरू किया जब उन्होंने stage पर 1973 में आई राजा रानी के song जब अंधेरा होता है को perform किया और इसके लिए positive response मिला वैसे केके से जड़ा एक और interesting fact ये है के उन्होंने अपनी childhood sweetheart Jyoti Krishna से शादी की हालांकि उनके लिए शादी तक का सफर तै करना बेहद मुश्किल था Well, yes, he had to get himself a job, which he did. He worked as a salesman for six months and then eventually quit the job. His wife and his father convinced him to pursue music and he started working on jingles again. बता दें, केके ने वैसे तो कई चाथ-bustर Bollywood songs गाए हैं, लेकिन he just won one major award in 2009 for the song Khuda Jaane from Bacchna Aey Hasino. यही नहीं, केके ने वैसे तो कई चाथ-bustर Bollywood songs गाए हैं, एक बात और जिसे सुनकर आप थोड़ा सा हैरान होंगे, वो यह कि केके के गाने तो सबसंते थे और पसंद भी करते थे लेकिन केके claimed that most people didn't recognize him. केके legendary singer केके, a.k.a. Ashok Kumar के die-hard fan थे. So, आज केके की untimely deaths से पूरे industry, उनके fans और admirers सभी काफी शौक में हैं, and we offer our sincere condolences to केके's family in this time of grief. के लिए सबस्दाइब।